बिहार में एक अफवाह गैंग काम कर रहा है, राजद प्रायोजित अफवाह गैंग। उन्होंने अपने राजनीतिक भविष्य को बनाने के लिए बिहार के भविष्य का सर्वनाश कर दिया। और लालू जी तो सजा याफ्ता मुजरिम है, उनको तो जेल में होना चाहिए।
मतलब आप
और और उनको मेरा मानना है कि उनको रांची के जेल में नहीं होना चाहिए, उनको अंडमान के जेल में होना चाहिए। जिस बिहार की गाथा संपूर्ण विश्व ने देखी, संपूर्ण भारत भूमि ने देखी, संपूर्ण एशिया महादेश ने देखी, आज वही बिहार के बच्चे एक परिवार के आगे पीछे क्यों घूमेंगे? लालू जी का इलाज, हालांकि उनके अच्छे स्वास्थ्य की मैं कामना करता हूं, लेकिन लालू जी का इलाज सिंगापुर में उनके बेटे कराते हैं। जो हमारे जो बिहार के जो नागरिक हैं, आम नागरिक हैं, माताएं बहनें हैं, उनका इलाज हो सके, उनका भी किडनी ट्रांसप्लांट प्लांट हो सके, उनका भी हार्ट ट्रांसप्लांट हो सके, उनका भी जीवन बच जाए, ये परिस्थितियां उन्होंने डेवलप क्यों नहीं की इतने वर्षों में? मैं ये पूछना चाहता हूं। सिर्फ जब वो अपने परिवार के सदस्यों को अपने नजरों के सामने मरते हुए देखते हैं और बिहार के लोग जब इस प्रकार का दंश जब झेलते हैं, पलायन का दंश झेलते हैं, तो इसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन है? इसके पीछे सबसे बड़ा जिम्मेदार अगर कोई है तो स्पष्ट रूप से लालू परिवार है। ये समझना है, हिंदुत्व की परिभाषा शायद उनको नहीं पता होगी। लालू जी को सबसे पहले तो हिंदुत्व समझने की आवश्यकता है। तो हिंदुत्व को समाप्त करने का एक सम्मेलन, उसमें स्टालिन जाकर के कहता है कि सनातन डेंगू है, सनातन मलेरिया है, इस प्रकार की बातें करता है। इनके पूर्व में जो शिक्षा मंत्री थे लालू जी के, वो कहते हैं कि रामचरितमानस के विषय में वो लगातार आए दिन टीका टिप्पणी करते हैं। तो इस प्रकार से इन्होंने एक एजेंडा सेट किया कि सनातन को मानने वाले लोगों को तोड़ो, सनातन को अलग-अलग तरीके से विभाजित करो, और इसी नीति का अनुसरण तो लालू जी कर रहे हैं। ये जानबूझकर छुटभैया बयान देते हैं ताकि फुटेज मिलता रहे, और ये इनकी क्रेडिबिलिटी जो है समाप्त हो चुकी है पूरे देश में। देश में तो कोई जानता भी नहीं है, बिहार में तो क्रेडिबिलिटी जो है इनकी वो समाप्त हो चुकी है, इनके बेटों की भी क्रेडिबिलिटी जो है वो समाप्त हो चुकी है।
नमस्कार, मैं Neyaz खान और आप देख रहे हैं NMF news. लोकसभा चुनाव 2024 के दिन बहुत ही करीब है और इसके साथ ही सभी राजनीतिक जो पार्टियां हैं वो चुनावी मैदान में कूद गई हैं और BJP का इस बार एक ही नारा है कि अब की बार 400 पार। इसके साथ साथ अगर हम बिहार की राजनीति पर बात करें तो बिहार की राजनीति में भी बहुत बड़ा फेरबदल हुआ है और वहां पे तख्ता पलट हुआ है। तो इन्हीं तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करेंगे और हमारे साथ बातचीत करने के लिए बिहार प्रदेश प्रवक्ता Sumit Shashank जी हैं। तो शशांक जी, सबसे पहले तो आपका बहुत बहुत स्वागत है कि आपने कीमती वक्त निकाला।
तो जैसा कि आ, हम लोग बात करने वाले हैं कि अब की बार BJP का एक नारा है कि अब की बार 400 पार, तो इस आंकड़े को आप लोग कैसे पार करेंगे?
देखिए, ये समझना पड़ेगा।
जी।
आज भारतीय जनता पार्टी 2014 के बाद जिस प्रकार से भारतीय जनता पार्टी संपूर्ण देश में लगातार जीत अर्जित करते जा रही है और 2014 के पहले की घटनाओं का जब आप उल्लेख करेंगे, 2014 के पहले की परिस्थितियों का जब आप मूल्यांकन करेंगे, तो आप देखेंगे कि वर्तमान में जो इंडी अलायंस की जो जो बना है और उस समय जब यही इंडी अलायंस जो है वो महागठबंधन के नाम से जब सरकार चला रही थी तो ये अपने निजी हितों के लिए कार्य करते थे।
जी।
ये जिन राज्यों में भी इनकी सरकारें थी, इन्होंने सिर्फ संसाधनों को लूटने का कार्य किया, परंतु भारतीय जनता पार्टी एक विजन के तहत काम करती है। हमारा विजन अंत्योदय को आगे बढ़ाना है। समाज के अंतिम पायदान पे बैठा हुआ व्यक्ति, उनकी आंखों के सपने, ये हमारे लिए सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है। तीन राज्यों में जो चुनाव परिणाम निकल करके आते हैं, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश और राजस्थान, इन तीनों की भौगोलिक परिस्थितियों का जब आप मूल्यांकन करेंगे तो आप देखेंगे कि आदिवासी क्षेत्रों क्षेत्रों से आने वाली जो माताएं हैं, बहनें हैं, उन लोगों ने आगे बढ़ करके देश की यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री Narendra Modi जी को अपना बेटा माना, अपना भाई माना। क्यों माना, यह भी समझना है, क्योंकि कहीं ना कहीं इन क्षेत्रों में जो स्वास्थ्य सुविधाओं का जो अभाव था, उनको पूरा करने का काम किसने किया? वो भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व ने किया। उनकी चिंता किसने की? तो देश की यशस्वी प्रधानमंत्री आदरणीय श्री Narendra Modi जी ने की। तो आदरणीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी विविधता में बसे हुए भारतवर्ष की एकजुटता के लिए कार्य करते हैं। आपने देखा होगा कि कोरोना जैसी वैश्विक महासमस्या जब आती है और विश्व की बड़ी से बड़ी जो मल्टीनेशनल कंपनीज जो हैं, जो फार्मा इंडस्ट्रीज से आती हैं, वो लोग कहीं ना कहीं इंतजार कर रहे थे कि भारत में एक बड़ा जेनोसाइड होगा और भारत के में वो अपना वैक्सीन बेचेंगे। परंतु भारत सरकार ने, आदरणीय प्रधानमंत्री Narendra Modi जी के विजन ने इन सभी चीजों को नकारा साबित किया और आगे बढ़ते हुए संपूर्ण देश के लोगों के लिए, देश में जो भी जो स्वास्थ्य सुविधाएं हैं उनके लिए कोरोना की वैक्सीन तैयार होती है। और न केवल भारत के लिए, संपूर्ण देश को महाउपनिषद का के जो शब्द हैं, वसुधैव कुटुंबकम की नीति पर आगे बढ़ते हुए संपूर्ण विश्व को जहां भी इसकी आवश्यकता थी, यहां तक कि अफ्रीकन कंट्रीज जो वैक्सीन का उत्पादन नहीं कर सकते थे, उनको भी वैक्सीन की उपलब्धता करवाई गई।
लेकिन सुमित भाई, लेकिन एक चीज कि जो आप लोगों ने ये 400 पार, अब की बार 400 पार का ये जो नारा दिया हुआ है, इसके साथ साथ BJP के साथ हमेशा से ये जोड़ा जाता रहा है कि BJP जोड़ तोड़ की राजनीति करती है। बिहार आपके सामने है, हिमाचल प्रदेश में क्या हो रहा है ये भी देख रहे हैं आप। जो है साउथ में जो है, जो साउथ इंडिया है वहां पे आपकी क्या हालत है आपको अच्छी तरीके से पता है। ठीक, बंगाल में ममता बनर्जी हैं, लेकिन और इसके साथ BJP के साथ ये भी कह दिया जाता है कि चाहे पार्टी कोई भी जीत करके आए, सत्ता हमारी बनेगी, सत्ता जो सरकार बनेगी वो हमारी बनेगी। और ये सिर्फ एक ही बुनियाद पे कही जाती है कि BJP जोड़ तोड़ करती है, जो बिहार में हुआ, जो हिमाचल प्रदेश में अभी हुआ। तो इस तरीके क्या आप इसको आधार मान, मान करके ये कह रहे हैं कि 400 पार होगा?
देखिए, भारतीय जनता पार्टी अर्थात ये सत्ता की नीति के लिए कभी भारतीय जनता पार्टी कार्य नहीं करती। भारतीय जनता पार्टी सेवा नीति के साथ काम करती है। जो इंडी अलायंस जो पूरा बना हुआ है, ये इंडी अलायंस में एक से बढ़कर एक परिवारवाद की मंडली है, परिवारवाद की जमात है। मुलायम परिवार, स्टालिन परिवार, Lalu परिवार, मुफ्ती परिवार, गांधी नेहरू परिवार, ये परिवारवाद की मंडली जो अपना बिजनेस सेटल करने के लिए, अपने अपने बच्चों के बिजनेस को बचाए रखने के लिए, अपने अपने परिवारवाद के एजेंडे को बचाए रखने के लिए वो अपने एग्जिस्टेंस की लड़ाई लड़ रहे हैं ताकि उनकी जो राजनीतिक विरासत है वो बनी रहे।
लेकिन प, पर, परिवारवाद में देखिए, परि, परिवारवाद की अगर बात कर रहे हैं तो BJP के अंदर भी ऐसे मैं गिनवा सकता हूं, अगर आप कहें तो मैं गिनवा दूं कि बहुत सारे हैं जिनके बेटे को टिकट दिया गया, उनके अब जैसे कि अमित शाह के बेटे जय शाह, उनको कितना एक्सपीरियंस है क्रिकेट का, वो क्या जानते हैं, लेकिन वो जाकर के वहां पे बीसीसीआई में बैठे हुए हैं।
परंतु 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 मैं आपको
हैं? राजनाथ सिंह के बेटे को टिकट मिलना, हेमा मालिनी, सनी देओल, ये परिवार नहीं है, ये आपको अभी वरुण गांधी, मेनका गांधी, ये भी परिवार है। तो परिवारवाद तो इधर भी है ना सर।
देखिए, मैं बार बार आपको समझाता हूं, विभिन्न चैनलों के माध्यम से भी मैंने बताया है कि भारतीय जनता पार्टी का विजन समाज के अंतिम पायदान पे बैठे हुए व्यक्ति को आगे बढ़ाना है। मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी के आचार विचार संस्कारों पर अगर हम काम करते हैं और निश्चय ही जब उनकी बात करते हैं तो सिर्फ मर्यादा पुरुषोत्तम श्री रामचंद्र जी की मूर्ति बनाना ही हमारा उद्देश्य नहीं है। हमारा उद्देश्य राम राज्य के उद्देश्य और राम राज्य के संकल्प के साथ आगे बढ़ना है। मैं आपको सिर्फ इतना बताऊंगा कि व्यथा इतनी ही नहीं है, कथा इतनी ही नहीं है, कुछ शब्द जिनको पूर्ण कर दे राम वो गाथा नहीं है। तो मर्यादा पुरुषोत्तम भगवान श्री रामचंद्र जी आचार विचार और संस्कारों की एक कहानी है जो समाज के अंतिम पायदान पे बैठे हुए व्यक्ति को आगे बढ़ाने का जो राम राज्य का संकल्प और राम राज्य का जो लक्ष्य था, उसी उद्देश्य और उसी नैतिक आचरण और उन्हीं नैतिक दायित्वों के साथ अगर कोई आगे बढ़ रहा है देश में, तो वो भारतीय जनता पार्टी का पूरा परिवार है और कहीं ना कहीं जब बात 400 पार की बात होती है तो क्यों नहीं हम 400 पार की बात क्यों नहीं करें, मैं ये भी समझना है।
लेकिन सुमित भाई, आप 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 सिद्धांतों की बात करते हैं, नैतिक सिद्धांतों की बात करते हैं।
एक मिनट,
एक तरफ ये कहते हैं कि नीतीश कुमार के लिए हमेशा हमेशा के लिए दरवाजा बंद हो गया, लेकिन वहीं पे जब सत्ता आपको दिखती है तो फिर आप चले जाते हैं साथ में। तो ये कैसा नैतिक सिद्धांत है? क्या मतलब सत्ता की लालच जो है सिद्धांतों पे भारी पड़ रही है?
देखिए मैंने आपको बताया, सत्ता के लिए वो लोग काम करते हैं जिनको अपने परिवार की मंडली को बचाए रखना है। सत्ता कभी भी भारतीय जनता पार्टी की प्राथमिकता नहीं रही। सत्ता ये शब्द जो है ना, ये जो सत्ता जो शब्द है, इससे भी हम इत्तेफाक नहीं रखते। हमारा उद्देश्य सेवा है। अगर हम किसी भी स्थान पर होते हैं तो वहां पे हमें नैतिक दायित्व तो प्राप्त होते हैं ताकि हम सेवा कर सकें। भारतीय जनता पार्टी का अगर कोई भी नेता है वो सेवा नीति के साथ आगे बढ़ता है। आज देश में 21 करोड़ से भी ज्यादा कार्यकर्ता अगर प्रत्यक्ष अप्रत्यक्ष रूप से अगर भारतीय जनता पार्टी के साथ जुड़ा हुआ है तो वो कहीं ना कहीं उस जुड़ाव को महसूस करता है जो नैतिक दायित्व, नैतिक आचरण और नैतिक संकल्प के साथ जो हम आगे बढ़ते हैं राम राज्य के उद्देश्य के साथ, सबके साथ, सबके विकास, सबके कल्याण, सबकी उन्नति, सबके उत्थान का जो हमारा लक्ष्य है, उस दिशा में जब हम आगे बढ़ते हैं तो सब भारत का प्रत्येक नागरिक जो है वो कहीं ना कहीं हमारे साथ खड़ा होता है। मैं आपके चैनल के माध्यम से भी बताना चाहूंगा, आपके चैनल के माध्यम से जो भी व्यक्ति जो मुझे सुन रहा है, जो समाज के अंतिम पायदान पे बैठा हुआ है, चाहे वो रिक्शा चलाने वाला व्यक्ति हो, चाहे वो ठेला चलाने वाला व्यक्ति हो, चाहे वो सब्जी बेचने वाला व्यक्ति हो, चाहे वो किसी भी जाति, मजहब, पंथ, संप्रदाय को मानने वाला व्यक्ति हो, अगर उसको लगता है कि उसकी बात ऊपर तक नहीं पहुंच पा रही है, उसकी आवाज को भी पहुंचाने का काम भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ता, भारतीय जनता पार्टी के नेता अंतिम सांस तक करेंगे। उनके आंखों के सपनों को पूरा करना ही हमारा उद्देश्य है और उनके आंखों के सपनों को पूरा करना एक ऐसे तरीके से पूरा करना जिसमें उनके साथ गरिमामयी व्यवहार हो, उनके साथ सम्मानजनक व्यवहार हो, और वही सर्वश्रेष्ठ है। ये भारत मां किसी एक व्यक्ति से बनकर नहीं है। ये भारत मां कहने का अर्थ है कि पंजाब, सिंध, गुजरात, मराठा अर्थात दक्षिण भारत की मिट्टी भी हमें उतनी ही प्यारी है जितनी उत्तर भारत की मिट्टी प्यारी है।
ठीक है, ठीक है। लेकिन अगर हम बिहार की राजनीति पे बात करें तो ऐसा राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि जब से नीतीश कुमार और मैं नीतीश कुमार के साथ मिलकर के आप लोगों ने वहां पे सरकार बनाई है, तो पूरा का पूरा जो एक जन सैलाब है, जो एक वो तेजस्वी यादव की तरफ से चला गया है, क्योंकि ये कहा जा रहा है कि नीतीश कुमार को अपने साथ ला करके भारतीय जनता पार्टी ने अपने पैरों में कुल्हाड़ी मारी है। और क्योंकि नीतीश कुमार की एक छवि रही है कि वो कब किधर चले जाएं कोई भरोसा नहीं है। इससे BJP के भी कई नेता जो हैं वो नाराज हैं, क्योंकि BJP के नेता जो जमीनी स्तर पे वहां पे मेहनत कर रहे हैं, जो BJP के लिए काम कर रहे हैं, एक तरफ नीतीश कुमार जी इधर से पलटी मारते हैं, इधर आते हैं और वो अपना पद के पे बने रहते हैं। तो क्या भारतीय जनता पार्टी के अंदर भी नाराजगी है? क्योंकि मैं इस सवाल इसलिए भी कह रहा हूं कि चिराग पासवान जो कि खुद को प्रधानमंत्री मोदी जी का वो हनुमान जी कहते हैं, खुद को हनुमान मानते हैं, वो हनुमान जो है नीतीश कुमार से नाराज दिखते हैं। और अभी जब प्रधानमंत्री मोदी बिहार गए हुए थे तो वो जनसभा में भी वो नहीं पहुंचे थे। तो आपको लगता है कि नीतीश कुमार को अपने साथ ला करके कहीं ना कहीं आप लोगों का नुकसान होगा या हो रहा है?
देखिए, ये जो प्रश्न आपने किया, इसकी पृष्ठभूमि को भी देखना पड़ेगा। बिहार में जब जंगल राज था और बिहार में एक अफवाह गैंग काम कर रहा है, राजद प्रायोजित अफवाह गैंग, जो कि कहीं ना कहीं बालू माफिया, शराब माफिया और भू माफिया के द्वारा प्रायोजित तरीके से ये कार्य कर रहा है, जो आए दिन भारतीय जनता पार्टी के नेतृत्व को बदनाम करने की साजिश रचता है। यह भी समझना पड़ेगा। बिहार की जब आप जंगल राज की पृष्ठभूमि देखेंगे, उसमें आपको स्पष्ट रूप से पता चलेगा, इस देश में तीन सबसे बड़ा पलायन हुआ। मैं बार बार इस विषय को उठाता हूं। सबसे बड़ा पलायन जब भारत और पाकिस्तान का बंटवारा होता है। दूसरा सबसे बड़ा पलायन जब कश्मीरी माताओं बहनों को, कश्मीरी ब्राह्मणों को कश्मीर से पलायन करना पड़ा। और तीसरा स्ट्रेटेजिक ब्रेन ड्रेन जो कि Lalu जी के द्वारा करवाया गया, वो पलायन का सबसे बड़ा हिस्सा है। अर्थात एक कहावत है, अंधों में काना राजा। तो बिहार में जो शिक्षा जो हमेशा सवाल खड़े करती है, बुद्ध और महावीर की धरती है बिहार, गुण और ज्ञान की भूमि है बिहार, नालंदा और विक्रमशिला की भूमि है बिहार, तो Lalu जी को स्पष्ट रूप से पता था कि जो शिक्षा सवाल खड़े करती है उस शिक्षा को समाप्त कर दो, जो क्वालिटी ब्रेन ड्रेन जो है उसको कराओ, ताकि बिहार के बच्चे जब पलायन कर जाएं, बिहार का जो क्वालिटी ब्रेन ड्रेन हो जाए, तो अंधों में काना राजा जो कहावत है वो चरितार्थ हो सके। उन्होंने अपने राजनीतिक भविष्य को बनाने के लिए बिहार के भविष्य का सर्वनाश कर दिया।
और Lalu जी तो सजा याफ्ता मुजरिम है, उनको तो जेल में होना चाहिए।
मतलब आप
और और उनको मेरा मानना है कि उनको रांची के जेल में नहीं होना चाहिए, उनको अंडमान के जेल में होना चाहिए, क्योंकि ऐसा व्यक्ति जो कहीं ना कहीं खतरनाक तरीके से बिहार की राजनीति को प्रभावित करता है और कहीं ना कहीं बिहार के लोगों के साथ इस प्रकार का उन्होंने व्यवहार किया, जो बच्चे आज सड़कों पर बिहार में भटक रहे हैं, उन बच्चों के पिताजी के का भी भविष्य खराब करने का काम किसने किया? तो राजद प्रायोजित गुंडा तंत्र ने किया। यह भी समझना है कि सबसे ज्यादा बिहार में एक पार्टी जिसने सिर्फ अपराधियों को टिकट दिया, जिसने सिर्फ ऐसे लोगों को आगे बढ़ाया जो अपने अपने जिलों में जिन लोगों ने भ्रष्टाचार, जिन लोगों ने भू माफिया, बालू माफिया, शराब माफिया के रूप में जिन लोगों ने अपने आप को स्थापित किया था, वैसे ही लोगों को तो आगे बढ़ाया Lalu जी ने। बिहार के उत्थान के लिए, बिहार की उन्नति के लिए, बिहार की तरक्की के लिए उन्होंने क्या किया? चरवाहा विद्यालय की परिपाटी प्रारंभ की और भैंसों का चारा खा गए। तो जि, जिन लोगों ने भैंसों, बिहार की भैंसों की हड्डियां गला दी, वो कभी बिहार के लिए न्याय की बात करेंगे क्या? ये सिर्फ एक अफवाह गैंग है जो बार बार बताता है कि यहां भीड़ आई, वहां भीड़ आई, कोई भीड़ नहीं आती है। बस ये समझना है।
नहीं ले, ले, लेकिन सुमित भाई आप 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 ये
Neyaz जी, Neyaz जी, Neyaz जी, मैं सिर्फ एक लाइन बोलूंगा। पांच साल में जो सर्कस दिखाने के लिए निकलते हैं, ये इससे पहले उनको याद नहीं आता है क्या?
मैं वही मैं मैं वही सवाल कर रहा था। आप ये कह रहे हैं कि अफवाह गैंग है, सिर्फ ये भीड़ यहाँ दिखाने के लिए वहां दिखाने के लिए, लेकिन जो तेजस्वी यादव ने अभी जो जन विश्वास रैली निकाली है इसमें तो भीड़ साफ दिख रही है कि कितना जन सैलाब उनके सभाओं में जुट रहा है।
वही बोल रहा हूं ना, वही बोल रहा हूं। पांच साल में सर्कस दिखाने के लिए जो बार बार निकलते हैं, ये पांच साल में ही क्यों निकलते हैं? पांच साल के पहले क्या बिहार के लोगों की याद नहीं आती है? बिहार के गरीबों की याद नहीं आती है? बिहार के किसानों की याद नहीं आती है? उनके आंखों के जो सपने हैं वो सपने नहीं है क्या? गरीब का जो बेटा है वो पढ़ेगा नहीं क्या? गरीब के बच्चों के सपने सपने नहीं है क्या? सिर्फ Lalu जी के ही बेटों के सपने सपने कैसे हो सकते हैं? क्या गरीब का बच्चा जो है वो मुख्यमंत्री नहीं बन सकता है क्या? गरीब का बच्चा जो है वो राज्य की उन्नति और उत्थान के लिए काम नहीं कर सकता है क्या? आश्रित क्यों रहेगा बिहार का बेटा, बिहार की बेटी, बिहार की माताएं, बहनें, वो आश्रित क्यों रहेंगी? मैं ये पूछना चाहता हूं। जिस बिहार ने, जिस बिहार की गौरव गाथा ऋग वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, सोलह महाजनपद काल में जिस बिहार की गाथा संपूर्ण विश्व ने देखी, संपूर्ण भारत भूमि ने देखी, संपूर्ण एशिया महादेश ने देखी, आज वही बिहार के बच्चे एक परिवार के आगे पीछे क्यों घूमेंगे? यह पूछना चाहता हूं मैं। क्या गुण और ज्ञान की भूमि, बुद्ध और महावीर की भूमि, सरस्वती की भूमि, मां सीता की भूमि, क्या इस भूमि की उन्नति उत्थान बिहार के लोग अपने हाथों से नहीं करेंगे क्या? ये एक परिवार जिसने पूरे के पूरे बिहार का क्वालिटी ब्रेन ड्रेन कराया, बिहार के बच्चों को मानसिक रूप से अपंग बनाने का कार्य किया, ऐसे लोग ही राज राज में राज करने की बात करते हैं। और ये राज क्यों करेंगे, सेवा क्यों नहीं करेंगे, मैं ये भी पूछना चाहता हूं। Lalu जी का इलाज, हालांकि उनके अच्छे स्वास्थ्य की मैं कामना करता हूं, लेकिन Lalu जी का इलाज सिंगापुर में उनके बेटे कराते हैं। अगर बिहार में ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार होता जिसमें जो आम जो बिहार के जो नागरिक हैं उनके लोगों का इलाज हो सके, उनके पिता का इलाज हो सके, उनके बच्चों का इलाज हो सके, जो हमारे जो बिहार के जो नागरिक हैं, आम नागरिक हैं, माताएं बहनें हैं, उनका इलाज हो सके, उनका भी किडनी ट्रांसप्लांट प्लांट हो सके, उनका भी हार्ट ट्रांसप्लांट हो सके, उनका भी जीवन बच जाए, ये परिस्थितियां उन्होंने डेवलप क्यों नहीं की इतने वर्षों में? मैं ये पूछना चाहता हूं। सिर्फ जब वो अपने परिवार के सदस्यों को अपने नजरों के सामने मरते हुए देखते हैं और बिहार के लोग जब इस प्रकार का दंश जब झेलते हैं, पलायन का दंश झेलते हैं, तो इसके लिए सबसे बड़ा जिम्मेदार कौन है? इसके पीछे सबसे बड़ा जिम्मेदार अगर कोई है तो स्पष्ट रूप से Lalu परिवार है। नीतीश जी की बात आप बार बार करते हैं, मैं बताता हूं, जंगल राज पार्ट वन के खिलाफ लड़ाई भारतीय जनता पार्टी ने लड़ी। बिहार के वर्तमान में जो माननीय मुख्यमंत्री हैं वो और भारतीय जनता पार्टी के उस समय के तत्कालीन जो नेतागण थे, उन सभी ने जंगल राज के खिलाफ लड़ाई लड़ी। एक समय में, एक समय अंतराल में डॉक्टरों के बच्चों का अपहरण हो जाता था, चिकित्सकों का अपहरण हो जाता था, बिहार के मध्यम तबके से आने वाले लोगों का अपहरण हो जाता था, फिरौती गैंग जो है वो बिहार में कार्य कर रहा था, हत्या, अपहरण, लूट, बलात्कार की घटनाएं जो हैं वो प्रायः सुनने के लिए आती थी। यह भी समझना है और यह भी समझना है कि हत्या तो बहुत दूर की बात है, नरसंहार की घटनाएं प्रायः समझ में आती थी। तो इसके पीछे जिम्मेदार कौन है? एक लचर व्यवस्था, अपराधियों को खुली छूट प्रदान करना और अपराधियों को संरक्षण देना, इस प्रकार का तंत्र जो है वो कहीं ना कहीं आरजेडी के द्वारा प्रायोजित तरीके से किया गया और इसका परिणाम निकल करके आया कि आज बिहार जो है वो लेबर सप्लाई राज्य में परिवर्तित हो गया है।
चलिए ठीक है, एक आखिरी सवाल ले लेते हैं। अभी Lalu यादव ने ये कहा कि प्रधानमंत्री मोदी को लेकर के बयान दिया, उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री मोदी हिंदू हैं ही नहीं।
देखिए, ये समझना है, हिंदुत्व की परिभाषा शायद उनको नहीं पता होगी। Lalu जी को सबसे पहले तो हिंदुत्व समझने की आवश्यकता है।
अटल जी ने एक कविता कही है, हिंदू तन मन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय। यह भी समझना है कि कहीं ना कहीं जो भी आपके चैनल के माध्यम से जहां तक भी मेरी बात पहुंच पा रही है, अगर मेरी बात सभी लोगों को अगर सही लगेगी तो निश्चय ही वो सब मेरा साथ देंगे। तीन माएँ हैं, एक तरीके से हम कह सकते हैं कि हमारे जीवन में तीन माँ का बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। एक ये धरती माँ जिससे हमारा शरीर बना है, एक ये भारत माँ जिसके प्रति हमारी कुछ नैतिक बोध है, यानी और एक जन्म देने वाली हमारी माँ, और एक ये धर्म जिस धर्म की बात हम करते हैं, जिसने हमें कहीं ना कहीं ये समझाया कि हमें जो हमारी माँ है उनका ध्यान कैसे रखना है, उनके प्रति अपनी कर्तव्य निष्ठा को कैसे दर्शाना है और अपने नैतिक कर्तव्यों का किस प्रकार से प्रयोग करते हुए आगे बढ़ना है। तो जो व्यक्ति जिस जो लोग भारत को भूमि का टुकड़ा मानते हैं, जो जिन लोगों ने भारत को गुलामी की जंजीरों में धकेलने का काम किया, आज एक इंडी अलायंस का फॉर्मेशन हुआ है, भ्रष्टाचार का पेड़, जिसकी अलग-अलग शाखाएं, Lalu परिवार, मुलायम परिवार, सब अपने अपने हितों की बात करते हैं। कोई देश की बात करता है क्या? ये कभी देश की बात नहीं करते हैं, ये सिर्फ अपने अपने हितों की बात करते हैं। दक्षिण भारत में इनका एक नेता है, वो कहता है कि सनातन जो है वो डेंगू है, मलेरिया है। मैं इस पर भी आता हूं। दक्षिण भारत में एक सम्मेलन उन्होंने करवाया, उस सम्मेलन का नाम था सनातन विरोधी उन्मूलन सम्मेलन। इसका जब आप रूपांतरण करेंगे तो हिंदुत्व को समाप्त करने का एक सम्मेलन। उसमें स्टालिन जाकर के कहता है कि सनातन डेंगू है, सनातन मलेरिया है, इस प्रकार की बातें करता है। इनके पूर्व में जो शिक्षा मंत्री थे Lalu जी के, वो कहते हैं कि रामचरितमानस के विषय में वो लगातार आए दिन टीका टिप्पणी करते हैं। तो इस प्रकार से इन्होंने एक एजेंडा सेट किया कि सनातन को मानने वाले लोगों को तोड़ो, सनातन को अलग-अलग तरीके से विभाजित करो, और इसी नीति का अनुसरण तो Lalu जी कर रहे हैं। ये जानबूझकर छुटभैया बयान देते हैं ताकि फुटेज मिलता रहे, और ये इनकी क्रेडिबिलिटी जो है समाप्त हो चुकी है पूरे देश में। देश में तो कोई जानता भी नहीं है, बिहार में तो क्रेडिबिलिटी जो है इनकी वो समाप्त हो चुकी है, इनके बेटों की भी क्रेडिबिलिटी जो है वो समाप्त हो चुकी है। तो ये लोग सिर्फ एक प्रायोजित एजेंडा सेट करके रखे हैं कि बार-बार कभी मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम के बारे में कुछ बोल दो, कभी भगवान श्री कृष्ण के बारे में कुछ बोल दो, और मूलभूत जो मुद्दे हैं, बिहार के जो विकास के मुद्दे हैं, उन मुद्दों से लोगों को भटका के रखो, ये इनका मानना है। लेकिन भारतीय जनता पार्टी का मानना कि संपूर्ण देश विविधता में बसा हुआ भारतवर्ष और कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक रहने वाला प्रत्येक व्यक्ति जो है वो हमारा भाई है, वो हमारा अपना है। और भारत की मिट्टी से जिसका भी जन्म हुआ है, चाहे वो कश्मीर का रहने वाला हो, चाहे कन्याकुमारी का रहने वाला हो, चाहे दक्षिण भारत का रहने वाला हो, चाहे उत्तर भारत का रहने वाला हो, वो भारत मां का बेटा है। और जो भारत मां का बेटा है उसके लिए अंतिम सांस तक अपने प्राणों की आहुति देकर भी अंतिम सांस तक उनकी उन्नति, उनके उत्थान, उनकी तरक्की, उनके भविष्य को उज्जवल बनाने की लड़ाई हम अंतिम सांस तक लड़ते रहेंगे।
चलिए ठीक है, आपको शायद जाना भी है, देर हो रही है, तो एक आखिरी सवाल मैं कर लेता हूँ कि अब की बार जो है लोकसभा चुनाव में क्या लगता है आपको कि कितनी 40 में से कितनी सीट निकाल सकते हैं?
देखिए, 40 की 40 सीटें, और 40 की 40 सीटें इसलिए नहीं कह रहा हूं कि ये 40 सीटें जो हैं सिर्फ जीतनी है, ये 40 की 40 सीटें जो है ना, एक बड़े बहुमत से, बड़े अंतर से आप देखेंगे कि बिहार में 40 की 40 सीटें जो हैं एक बहुत बड़े अंतर के साथ भारतीय जनता पार्टी के पास आएंगी। और ये सत्ता के लिए नहीं, सेवा के लिए आएंगी। ये हमारे कर्म के बोध को दर्शाता है और ये हमारी कर्तव्य निष्ठा को दर्शाता है। हमने कोरोना जैसे वैश्विक महासमस्या में भारतीय जनता पार्टी के कार्यकर्ताओं ने अपने प्राणों की आहुति देकर भी हॉस्पिटल्स में खाना पहुंचाया, आम जनता तक भोजन पहुंचाया, उनके लिए लड़ाई लड़ी, ये कोई नहीं भूलता।
हम्म, चलिए, तो कुल मिलाकर के सुमित जी का यह कहना है कि जैसे 400 के सवालों पर उन्होंने बताया कि किस तरीके से अब की बार जो 400 पार का आंकड़ा है उसको ये कैसे पूरा करेंगे। इसके साथ साथ अगर बिहार की राजनीति पे भी हम लोगों ने बात की और बिहार में भी उन्होंने बताया कि किस तरीके से 40 की 40 सीटें जो हैं वो BJP BJP जो गठबंधन है वो लेकर के आ रही है। तो फिलहाल सुमित जी हमारे इस इन तमाम मुद्दों पर बातचीत की, इसके लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया, धन्यवाद।
धन्यवाद।
फिलहाल इतना ही, नमस्कार।